नमस्कार दोस्तों, हम सीख रहे हैं 2D animation और 2D animation में आपको बता रहे थे Animate CC के बारे में। तो दोस्तों मैंने पीछे के वीडियो में आपको सारे टूल्स के बारे में दिखाए थे, अगर पीछे का वीडियो नहीं देखे हैं तो प्लीज़ जाकर देख लीजिए। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और आज की इस वीडियो में आपको दिखाऊंगा जो Basic Animation कैसे किया जाता है। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं एक चैनल दिखा रहा हूँ जिसका नाम है हिन्दी Kahaniyan। जो चैनल है इस पे मैं कहानी लगाता हूँ जो कार्टून बना के। अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और हो सके तो दोस्तों के साथ शेयर भी करें। तो चलिए दोस्तों टॉपिक पे वापस आते हैं। तो दोस्तों ये है Animate CC जो 2024 का वर्जन है, इसमें हम animation कैसे करते हैं वो आज मैं बेसिक दिखाऊंगा। आगे जाके मैं कार्टून पे animation करके भी दिखाऊंगा कैसे करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं टाइमलाइन है, यहाँ पे जो भी चीज़ को animation करना चाहते हैं यहाँ से आप animation कर सकते हैं। और जो Animate CC है वो फ्रेम बाय फ्रेम animation होता है, हर फ्रेम पे जाके आप इसको animation कर सकते हैं। तो मैं एक बेसिक सा आपको आज दिखाऊंगा। जैसे मान लो कोई भी चीज़ बॉक्स यहाँ पे अगर लेते हैं तो इस टाइप से तीन हमारे पास डिफरेंट कलर हो गए। तो दोस्तों जब Animate CC में जब animation करते हैं तो यहाँ पे जो है कोई भी चीज़ को सिंबल भी क्रिएट कर सकते हैं या शेप में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। यहाँ पे अगर राइट बटन क्लिक करते हैं, जब फ्रेम पे राइट बटन क्लिक करते हैं तो यहाँ पे देखिए ऊपर तीन टाइप के animation आते हैं, create classic tween, create motion tween, create shape tween और convert frame by frame animation. ये तो ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ। तो ये जो तीन है इस तीनों का यूज किया जाता है animation के लिए। तो इस तीनों को कैसे करते हैं मैं आपको दिखाता हूँ। तो सबसे पहले जो यहाँ पे है राइट बटन क्लिक करते हैं, यहाँ पे जो शेप ट्विन है इसको मैं पहले क्रिएट करके आपको दिखाऊंगा। तो शेप ट्विन में क्या करते हैं, मान लीजिए हमारे पास ये जो है एक बॉक्स है, मैं चाहता हूँ ये सर्कल बन जाए, मतलब शेप जो है चेंज हो जाए, तो वो कैसे एनिमेट करता है। तो इसके लिए हमें क्या करना है कि मान लीजिए इसको मैं यहाँ से डिलीट कर देता हूँ। अब मैं चाहता हूँ ये जो है एनिमेट होके शेप में कन्वर्ट हो जाए, तो मैं यहाँ पे एक एफ सिक्स प्रेस करता हूँ, एक पॉइंटर बनाया यहाँ पे, और इसको मैं यहाँ से हटा देता हूँ और यहाँ पे सिर्फ है, और यहाँ पे पॉइंटर को मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे एक सर्कल क्रिएट कर देता हूँ। मान लीजिए यहाँ पे मैंने एक सर्कल क्रिएट किए और इसका कलर भी डिफरेंट है और इसका कलर भी डिफरेंट है। अब हम इसको राइट बटन क्लिक करते हैं और शेप ट्विन पे क्लिक करते हैं। आप देख सकते हैं ये क्या हो रहा है, जो ब्लैक था धीरे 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 यहाँ पे जाके बिल्कुल सर्कल में कन्वर्ट हो गया और इसका कलर भी चेंज हो रहा है। तो ये जो था शेप ट्विन के मदद से आप इस टाइप के animation करा सकते हैं।
तो चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे मैं इसको यहाँ से डिलीट करता हूँ। डिलीट करने के बाद अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे राइट बटन क्लिक करते हैं, यहाँ पे राइट बटन क्लिक करते हैं, क्लासिक ट्विन को देखते हैं। जो क्लासिक ट्विन सबसे इम्पोर्टेंट, अ, जो है एनिमेशन के लिए यूज किया जाता है। इसका यूज जब करते हैं तो इसके लिए हमें जो है कोई शेप को पहले सिंबल में कन्वर्ट करना पड़ता है। तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ता है, मान लीजिए आपके पास बहुत सारा लेयर है, आप चाहते हैं एक साथ सभी कोई एनिमेशन हो। मान लीजिए हमारे पास तीन शेप बनाता हूँ, मान लीजिए ये हमने सर्कल बनाए, यहाँ से मैं एक इस टाइप से बनाया और एक मैं यहाँ से इस टाइप से बनाया। अब क्या करूँगा, अगर इस पे हम अप्लाई करते हैं क्लासिक ट्विन तो ये अभी यहाँ से नहीं हो रहा है। तो इसके लिए हमें क्या करना है, इस पे हम जो है डबल क्लिक करते हैं और एफ एट प्रेस करके इसको मैं सिंबल में कन्वर्ट करता हूँ। इसी तरह से इसको भी सिंबल में कन्वर्ट करता हूँ, इसी तरह से इसको भी, इसी तरह से इसको भी हमने सिंबल में कन्वर्ट कर दिया। अब हमारे पास तीन ऑब्जेक्ट हैं। जब सिंबल में कन्वर्ट करते हैं तो आपको ये देखना पड़ेगा इसके अंदर जो पॉइंटर यहाँ पे बना हुआ दिख रहा है, इस पॉइंटर के अकॉर्डिंग ही ये एनिमेशन होता है। जैसे मैं आपको दिखाता हूँ, मान लीजिए ये पॉइंटर हमें यहाँ पर है, जब एनिमेशन करेंगे या रोटेट करेंगे देखिए कुछ इस पॉइंटर के अकॉर्डिंग ही ये एनिमेशन होगा। तो इसको आप ध्यान रखिएगा कि जहाँ से एनिमेशन करना है उस पॉइंटर को आप वहाँ पे रखें। हमारे पास तीन शेप है, हम इसको क्लासिक ट्विन इस पे अप्लाई करेंगे। तो हम क्या करते हैं, यहाँ पे आते हैं, यहाँ पे एक एफ सिक्स लगाते हैं और मैं क्या करता हूँ, इसको मैं यहाँ पे रख देते हैं, इसको यहाँ पे रखते हैं और इसको मैं यहाँ पे रखता हूँ। अब यहाँ पे राइट बटन क्लिक करते हैं, क्लासिक ट्विन लगा देते हैं। अब देख सकते हैं ये जो है पूरा एनिमेशन हो रहा है, हमें फ्रेम बाय फ्रेम बनाने की ज़रूरत नहीं है, ये ऑटोमेटिक एनिमेशन हो गया। अब क्या हो रहा है कि इसमें जो है, इसमें भी बहुत सारा ऑप्शन दिया हुआ है। कैसे दिया हुआ मैं आपको दिखाता हूँ। अगर इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आते हैं और इस पॉइंटर पे क्लिक करते हैं, तो यहाँ पे क्लासिक ईज का ऑप्शन दिया हुआ है। इस पे जब आप क्लिक करते हैं इस पे, तो इसको आप जो है है स्पीड या जो स्लो क्रिएट करना है तो उसको आप यहाँ से कंट्रोल कर सकते हैं। अभी क्या होगा कि धीरे-धीरे स्पीड होगा और स्पीड होने के बाद धीरे-धीरे वो बंद होगा। जिस टाइप से गाड़ी जब चलती है तो स्टार्ट होके फिर जो है बंद होता है। अभी इसको हम अप्लाई करते हैं तो अभी मैं एनिमेशन दिखाता हूँ। देखिए कुछ इस टाइप से इसमें एनिमेशन आ जाता है।
अब क्या है, आप चाहते हैं कि हम सिर्फ एक को animation करें, ये दो ऑटोमेटिक हो जाए, तो इसको, इसके लिए क्या करते हैं, हमें इस दोनों को यहाँ से कट करते हैं। अभी हमारे पास एक ही animation में है, यहाँ पे, यहाँ से भी हम इसको डिलीट कर देते हैं। अब हमारे पास एक animation है। अब मैं चाहता हूँ इसमें कुछ और भी शेप लगाएं जो कि सेम animation के तौर पे यूज हो। तो इसके लिए क्या करते हैं, इस पर डबल क्लिक करते हैं तो हम इसके अंदर चले गए। इसके अंदर यहाँ पे देख सकते हैं एक लेयर है, यहाँ पे कोई भी animation नहीं है। यहाँ पे जितना भी आप लेयर बनाएंगे वहाँ पे ऑटोमेटिक animation हो जाएगा। तो अभी मैं दिखाता हूँ, मान लीजिए यहाँ से मैं और भी सर्कल ले लेता हूँ, यहाँ ले लिया, यहाँ ले लिया, और मैं शेप दूसरा ले लेता हूँ इस टाइप से। मैं इस सब का कलर अलग कर देता हूँ। कुछ इस टाइप से हमने animation कर दिया, लेकिन हमने क्या किया, इस सब में कोई में भी animation नहीं लगाया। लेकिन मैं चाहता हूँ ये जो पहला जो शेप था उसी के अकॉर्डिंग ये पूरा animation हो। हम इसके बाहर जाते हैं, बाहर जाने के बाद देखिए यहाँ पे animation लगा है। अब ये सारा का सारा जो animation है इस पे अप्लाई हो जाएगा। देखिए कैसे होता है कि जो यहाँ पे है, सिर्फ यहाँ पे हमने इसको क्रिएट किए थे, तो इसको यहाँ से क्या करते हैं, कॉपी कर लेते हैं, यहाँ से कट किए और इसको मैं यहाँ पे आके भी इसको मैं पेस्ट कर देता हूँ। ठीक है, अब मैं यहाँ से जाता हूँ, देखिए ये पूरा का पूरा animation एक साथ हो रहा है। आप देख सकते हैं, आप देख सकते हैं ये जो पूरा का पूरा है एक साथ animation हो रहा है, जबकि हमने सिर्फ एक में ही animation लगाए थे। तो इस टाइप से दोस्तों क्लासिक ट्विन का आप यूज कर सकते हैं। चलिए मैं इसको यहाँ से डिलीट करता हूँ। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे दिया हुआ है एक motion ट्विन करके है, तो इसका यूज करने के लिए हमें क्या करना पड़ता है दोस्तों, यहाँ से हम जो है, हमको क्या करना दोस्तों, इस पे जो है राइट बटन क्लिक करते हैं और motion ट्विन लगाते हैं, राइट अप्लाई करते हैं। अप्लाई करने के बाद हम क्या करते हैं, इसको यहाँ पे एफ सिक्स प्रेस करते हैं, इसको मैं यहाँ पे रखता हूँ, यहाँ पे एफ सिक्स लगाते हैं, इसको मैं यहाँ पे रखता हूँ। तो आप देख सकते हैं इसमें क्या हुआ, एक जो है लाइन क्रिएट हो गया, motion पाथ जो है ये क्रिएट हो गया। इसके अकॉर्डिंग जो है आप इसको एडिट कर सकते हैं और इसी के अकॉर्डिंग जो है इसका animation जो है बनेगा। आप देख सकते हैं, आप देखिए कुछ इस टाइप से इसमें animation लगा सकते हैं। तो ये था तीसरा जो है उसको हम कैसे animation करते हैं। अब अगर राइट बटन क्लिक करते हैं तो एक और यहाँ पे motion दिया, convert to frame to frame animation. इस पे अगर क्लिक करते हैं तो ये ऑटोमेटिक जो है फ्रेम टू फ्रेम animation हो जाएगा। आप देखिए हर किसी का फ्रेम यहाँ पे क्रिएट हो गया है। आप जिस फ्रेम को डिलीट करना चाहते हैं उसको डिलीट कर सकते हैं या उसको animation के तौर पे यूज कर सकते हैं।
तो इस टाइप से जो है दोस्तों animation वर्क करता है ये। अब हम क्या करते हैं, मैं कुछ और animation करके आपको दिखाता हूँ। मान लीजिए मैं यहाँ से इसको क्या करता हूँ, डिलीट कर देता हूँ। यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, फ्रेम बाय फ्रेम animation करके दिखाता हूँ कि कैसे क्रिएट किया जाता है। मैं यहाँ से ब्रश लेता हूँ। ब्रश लेने के बाद मैं यहाँ पे कुछ शेप को क्रिएट करता हूँ, कुछ इस टाइप से। ये शेप को मैंने क्रिएट किया। उसके बाद क्या करते हैं, एफ सिक्स प्रेस करते हैं। ये क्या है, अब मैं क्या करता हूँ दोस्तों, यहाँ से मैं जो है फ्रेम बाय फ्रेम animation करके आपको दिखाता हूँ किस टाइप से हम क्रिएट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, एक क्रिएट करता हूँ कुछ इस टाइप से। अब मैं कुछ animation करूँगा और एफ सिक्स प्रेस करते हैं। यहाँ से मैं जोड़ते जा रहा हूँ, एफ सिक्स प्रेस करते हैं, जोड़ते जा रहे हैं। इस टाइप से हमने इसमें animation लगा। अगर आप देखें तो कुछ इस टाइप से इसमें जो है animation लग गया। अगर आप चाहते हैं कि ये पीछे का ना दिखे तो वो भी कर सकते हैं। मान लीजिए यहाँ से एक न्यू बनाता हूँ, इसको मैं यहाँ से डिलीट करता हूँ। यहाँ से क्या करते हैं, एक शेप बनाए हमने, यहाँ पे एफ सेवन प्रेस करते हैं तो ये यहाँ से हट जाता है। और जब पीछे का कोई चीज़ देखना है तो यहाँ से आप क्या करें, इसको ऑन कर दें। इसको ऑन करने पर क्या होगा कि पीछे का हमको दिखेगा, तो यहाँ से हम इसको क्रिएट कर सकते हैं। इसके ऊपर पीछे हमारा जो है दिखेगा नहीं animation में। इस टाइप से हमने क्रिएट किए हैं। यहाँ पे देखते हैं तो एक जो है शो नहीं हो रहा, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अगर कंट्रोल इंटर प्रेस करते हैं, देखिए कुछ इस टाइप से जो है इसमें animation आ गया। हमने बहुत फास्ट फास्ट किए हैं, इसको स्लो करना चाहते हैं तो आप फ्रेम रेट को बढ़ा सकते हैं। तो ये था दोस्तों कुछ Basic Animation जो यहाँ पे यूज करते हैं हम animation के लिए, उसके बारे में। आशा करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगेगा। अगर दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करें और दोस्तों के साथ शेयर भी करें। अगर दोस्तों मेरे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, जिससे मैं कोई भी आगे वीडियो लेकर आऊँ तो उसका अपडेट आपको तुरंत मिल जाए। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए thank you.